नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Patna-Howrah Vande Bharat Express तीसरे ट्रायल के लिए हुआ रवाना। कोचिंग संस्थानों के लिए शिक्षा विभाग ने जारी किया नया फॉर्मेट। Panchayat से 30 दिन गैर हाजिर रहे तो बदल जाएगा मुखिया। Manish Kashyap ने जेल में हो रहे कारनामों का किया खुलासा। तीनों फॉर्मेट में भारतीय टीम बनी नंबर वन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। कोचिंग क्लास पर निर्भर सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए सरकार कर रही अब ये पहल। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग की ओर से किए गए सर्वेक्षण से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि Bihar के सरकारी स्कूल के बच्चे कोचिंग क्लास पर अधिक निर्भर हैं। ऐसे में इन बच्चों को लेकर Bihar सरकार की ओर से एक पहल की गई है, जिसके तहत विद्यार्थियों के रुझान कोचिंग में कम करने को और स्कूल में बढ़ाने को लेकर कोचिंग संस्थानों से बच्चों की कुल संख्या की रिपोर्ट मांगी जा रही। इसके बाद यह निर्णय लिया जाएगा कि स्कूलों में गुणवत्तापूर्ण पढ़ाई के लिए किस तरह का शेड्यूल तैयार किया जाए। इसके साथ इस रिपोर्ट के आधार पर यह भी सुनिश्चित किया जाएगा कि सरकारी स्कूलों के साथ ही कोचिंग क्लास में पढ़ाई करने वाले कितने प्रतिशत विद्यार्थी हैं। बता दें कि इन दिनों शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के द्वारा Bihar में शिक्षा व्यवस्था को सुधारने के लिए कई अहम कदम उठाए जा रहे हैं। Patna-Howrah Vande Bharat Express तीसरे ट्रायल के लिए हुआ रवाना। कल यानी कि 24 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा Patna-Howrah Vande Bharat Express सहित कुल नौ Vande Bharat Express का उद्घाटन किया जाना है, जिसके बाद 26 सितंबर से यह ट्रेन यात्रियों के परिचालन के लिए शुरू हो जाएगा। ऐसे में आज Patna-Howrah Vande Bharat Express का तीसरा ट्रायल किया गया, जिसके तहत आज सुबह आठ बजे Patna-Howrah Vande Bharat Express जमुई के लिए रवाना हुई है और शाम को जमुई से फिर वापस पटना पहुंचेगी। ऐसे में अगर आज के ट्रायल में ट्रेन में थोड़ी बहुत भी कमी देखी जाती है तो उसे तत्काल प्रभाव से ठीक किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Patna-Howrah Vande Bharat Express से पटना हावड़ा के बीच 532 किलोमीटर की दूरी 6 घंटे 30 मिनट में पूरी की जा सकेगी, यानी कि इस ट्रेन की स्पीड 110 से 130 तक रहेगी। Bihar में हर माह औसतन इतने अपराधी हो रहे गिरफ्तार। बीते दिन Bihar पुलिस मुख्यालय के एडीजी जेएस गंगवार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार राज्य में अपराध पर अंकुश लगाने के लिए और शांति व्यवस्था कानून का राज कायम रखने के लिए अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई जारी है। बता दें कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar में हर महीने औसतन करीब उनतीस हजार अपराधियों की गिरफ्तारी की जा रही है, जो कि पिछले दो वर्षों दो हज़ार इक्कीस में प्रति माह सोलह हजार चार सौ पैंसठ और दो हजार बाईस में प्रति माह अट्ठाईस हजार आठ सौ इकसठ अपराधियों की गिरफ्तारी से अधिक है। इसके अलावा राज्य में हर महीने हार्डकोर अपराधियों की भी गिरफ्तारी में इजाफा हुआ है, जिसके अंतर्गत दो हज़ार इक्कीस में हर महीने जहां सात सौ छप्पन और दो हज़ार बाईस में हर महीने सात सौ उनसठ हार्डकोर अपराधियों की गिरफ्तारी की जाती थी, वहीं दो हज़ार तेईस में अगस्त तक यह संख्या बढ़कर बारह सौ हो गई है। बता दें कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में कुल एक दशमलव नौ आठ लाख अपराधियों की गिरफ्तारी की गई थी, तो वहीं वर्ष दो हज़ार बाईस में कुल तीन दशमलव चार छह लाख अपराधियों की गिरफ्तारी की गई थी, जबकि वर्ष दो हज़ार तेईस के अगस्त तक दो दशमलव तीन एक लाख अपराधियों की गिरफ्तारी की जा चुकी है, जिनमें से हार्डकोर अपराधियों की संख्या आठ हजार चार उनसठ है। इसके अलावा भारत नेपाल सीमा पर इस साल अब तक सैंतालीस विदेशी नागरिक को गिरफ्तार किया गया है। Panchayat से 30 दिन गैर हाजिर रहे तो बदल जाएगा मुखिया। पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह की ओर से आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar सरकार की ओर से नियमों में बदलाव करते हुए अब अगर मुखिया ग्राम Panchayat में किसी भी कारण से 30 दिन तक गैर हाजिर रहता है तो उनके बदले उप मुखिया स्वतः कार्यभार संभाल लेंगे, यानी कि मुखिया बदल जाएगा। बता दें कि पहले यह अवधि 60 दिन की थी, जिसे अब घटाकर 30 दिन कर दिया गया है। इस संबंध में एससीएस द्वारा सभी जिला पदाधिकारी एवं जिला पंचायती राज पदाधिकारी को पत्र भेज दिया गया है और कहा गया है कि मुखिया ग्राम Panchayat के मतदाताओं द्वारा सीधे निर्वाचित होता है और ग्राम Panchayat की कार्यपालिका एवं वित्तीय प्रशासन की जिम्मेवारी मुखिया के पास होती है, इसलिए यह पद महत्वपूर्ण है। ऐसी स्थिति में अब यह तय किया गया है कि अगर मुखिया किसी भी कारण से ग्राम Panchayat में 30 दिन तक गैर हाजिर रहता है तो इकतीसवें दिन से उप मुखिया का स्वतः प्रभार ग्रहण कर लेगा। वहीं मुखिया के काम शुरू करते ही उप मुखिया के अधिकार स्वतः समाप्त हो जाएंगे। Manish Kashyap ने जेल में हो रहे कारनामों का किया खुलासा। Manish Kashyap वर्तमान में बेऊर जेल में हैं और वह समय समय पर पटना के सिविल कोर्ट पेशी के लिए आते रहते हैं। ऐसे में बीते दिन जब वो पटना के सिविल कोर्ट पेशी के लिए पहुंचे तो वहां उनकी मां उनसे मिलकर भावुक हो गई, जिस पर Manish Kashyap के द्वारा अपनी मां से कहा गया कि वह जेल से बाहर कुछ ऐसा काम करेंगे कि फिर किसी मां को रोना नहीं पड़ेगा। वहीं पेशी के बाद उन्होंने जेल में हो रहे कारनामों का खुलासा करते हुए कहा कि जेल के अंदर जेल प्रशासन के द्वारा ही नशीले पदार्थ, गोली, पिस्टल भी पहुंचाए जाते हैं। वहीं मुझे नशेड़ियों के बीच में रखा जाता है, जिससे मेरा सिर दर्द करता है। उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि मेरे खिलाफ केस हो सकता है, लेकिन मैं छह महीने तक चुप रहा, पर अब मैं किसी से डरने वाला नहीं हूं। उन्होंने कहा कि मेरे दादाजी ने चीन से लड़ाई लड़ी, मेरे पिता फौजी हैं, पाकिस्तान से युद्ध लड़े, मैं चारा चोर का बेटा नहीं हूं कि डर जाऊंगा। उन्होंने उन्होंने राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री से आग्रह किया कि उनके केस को किसी और राज्य में ट्रांसफर कर दिया जाए, क्योंकि उन्हें मालूम है कि उन्हें Bihar और तमिलनाडु में इंसाफ नहीं मिलेगा। इसके साथ ही उन्होंने अपने केस की सीबीआई से जांच कराने की भी मांग की। उन्होंने जेल से निकलने के बाद सरकार बनाने का भी दावा किया है। कोचिंग संस्थानों के लिए शिक्षा विभाग ने जारी किया नया फॉर्मेट। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा सभी जिला शिक्षा कार्यालय को आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि अब सभी कोचिंग संस्थान अपने छात्रों की संख्या के बारे में जानकारी देंगे और साथ ही वे किस परीक्षा की तैयारी करवाते हैं, किन विषयों की पढ़ाई कराते हैं, इसकी भी जानकारी देने का काम करेंगे। बता दें कि इस काम को करने के लिए कोचिंग संस्थानों के लिए विभाग की ओर से एक फॉर्मेट भी तैयार किया गया है, जो कि कोचिंग संस्थानों को उपलब्ध करा दिया गया है। ऐसे में अब कोचिंग संस्थान उस फॉर्मेट के आधार पर सभी जानकारी संबंधित प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी को सौंपेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग की ओर से कोचिंग संस्थानों के लिए जो नया फॉर्मेट तैयार किया गया है, उसके आधार पर कोचिंग संस्थानों को ये जानकारी देनी होगी कि उनके कोचिंग में पढ़ने वाले छात्रों की संख्या कितनी है, वे किन चीजों की तैयारी करवाते हैं, इनकी शाखा कहां कहां है, समय सारणी क्या है, एक बैच में कितने छात्रों को पढ़ाया जाता है, समेत कई जानकारी शामिल है।
Gaya Ji Dam को लेकर जल संसाधन मंत्री संजय झा ने कहा, ये 28 सितंबर से विश्व प्रसिद्ध पितृपक्ष मेले की शुरुआत हो रही है, ऐसे में तैयारियों का सिलसिला जारी है। वहीं Bihar के जल संसाधन मंत्री संजय झा के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट करते हुए Gaya Ji Dam से जुड़ा एक वीडियो पोस्ट किया गया है, जिसमें यह डैम रोशनी से जगमगाता हुआ नजर आ रहा। बता दें कि वीडियो को शेयर करते हुए मंत्री संजय झा के द्वारा लिखा गया है कि गया में प्रसिद्ध विष्णुपद मंदिर के निकट फल्गु नदी में at the rate W R D Bihar द्वारा निर्मित देश के सबसे बड़े rubber dam Gaya ji dam और सीता कुंड तक आवागमन के लिए बने पैदल पुल पर रोशनी की यह सज्जा पितृपक्ष मेला महासंगम 2023 के दौरान आने वाले श्रद्धालुओं का मन मोह लेगी। देखिए आज का यह मनोरम दृश्य। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस रबर डैम का उद्घाटन बीते साल 7 सितंबर 2022 में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किया गया था। पटना में बनने वाले five star hotel को लेकर latest update. राज्य सरकार के द्वारा Bihar की राजधानी पटना के बांकीपुर बस डिपो, सुल्तान पैलेस और होटल पाटलिपुत्र अशोक को तोड़कर पांच स्टार होटल बनाने का निर्णय लिया गया है। इसको लेकर पर्यटन विभाग के द्वारा अपनी वेबसाइट पर होटल के लिए निर्धारित स्पेसिफिकेशन भी डाला गया था, जिसमें होटल की लीज की अवधि 45 साल निर्धारित की गई थी। हालांकि बड़े होटल कारोबारी का इसमें दिलचस्पी न दिखाने के कारण विभाग की ओर से लीज की अवधि 60 साल से अधिक करने का विचार किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बांकीपुर बस डिपो में करीब तीन दशमलव पाँच एकड़ एरिया में कम से कम बाईस मंजिला भवन बनाने की योजना है। वहीं इसके अलावा सुल्तान पैलेस के करीब चार दशमलव आठ एकड़ जमीन पर बारह मंजिला फाइव स्टार होटल बनाने का निर्णय लिया गया है और साथ ही होटल पाटलिपुत्र अशोका को तोड़कर करीब डेढ़ एकड़ जमीन पर बारह मंजिला होटल बनाने का निर्णय लिया गया है। बिजली विभाग का इंजीनियर बना करोड़ों का मालिक। विशेष निगरानी इकाई के द्वारा बिजली विभाग में काम कर रहे कार्यपालक अभियंता संजीव कुमार गुप्ता के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर उनके चार ठिकानों पर दानापुर, भागलपुर, बांका और पूर्णिया में एक साथ छापेमारी की गई थी, जिसमें करीब एक दर्जन से ज्यादा कागजात बरामद किए गए, जिसकी फिलहाल विशेष निगरानी इकाई स्तर से जांच पड़ताल की जा रही है। बता दें कि शुरुआती जांच में यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि कार्यपालक अभियंता संजीव कुमार गुप्ता के द्वारा सात वर्ष यानी कि दो हजार सत्रह से तेईस के कार्यकाल में ये सभी तमाम संपत्ति अवैध रूप से अर्जित की गई है, जिसका सरकारी मूल्य करीब पांच करोड़ रुपए है, जबकि बाजार मूल्य इससे कई गुना अधिक है। बता दें कि जांच से निकली जानकारी के अनुसार इंजीनियर संजीव गुप्ता के द्वारा अपने अलावा अपने पिता और अपनी पत्नी के नाम से भी संपत्तियां खरीदी गई हैं। CM नीतीश ने Smart Water Drainage योजना का किया शिलान्यास। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा वाटर ड्रेनेज योजना समेत विभिन्न शहरों में शवदाह गृह योजनाओं का शिलान्यास किया गया। इस दौरान CM नीतीश के साथ डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव भी उनके साथ मौजूद रहे। इस दौरान जब नीतीश कुमार से मीडिया के द्वारा बातचीत करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कहा कि बारिश का मजा लीजिए। वहीं तेजस्वी यादव के द्वारा कहा गया कि इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर कोई परेशानी नहीं है, Bihar में कभी कोई दिक्कत हो ही नहीं सकती।
जो लोग उधर गए हैं उनसे पूछिए, एक ही परिवार में दो हिस्सा कर दिया, उनकी क्या स्थिति है। बसपा सांसद दानिश अली पर बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी द्वारा दिए गए आपत्तिजनक बयान पर उन्होंने कहा कि इन लोगों का काम ही वैसा है। दो दिन पहले पीएम मोदी ने भी बताया था कि आपका आचरण ही आपके बारे में बताता है, लेकिन उनके ही सांसद ने संविधान और संसद की मर्यादा की धज्जियां उड़ा दी। हालांकि हमें पता है कि इन पर कोई कार्रवाई नहीं होने वाला। आनंद किशोर एक बार फिर बने बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष। बीते दिन 22 सितंबर को अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि आनंद किशोर को एक बार फिर से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त कर दिया गया है। वहीं समिति के सदस्य के रूप में जिन्हें नामित किया गया है उनमें प्रोफेसर शशि प्रताप शाही कुलपति मगध विश्वविद्यालय तथा प्रोफेसर डॉक्टर फैजान मुस्तफा कुलपति चाणक्य राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय के नाम शामिल हैं। इसके अलावा राज्य सरकार के द्वारा समिति के सदस्य के रूप में जिन्हें नामित किया गया है उनमें निदेशक माध्यमिक शिक्षा शिक्षा विभाग बिहार परीक्षा नियंत्रक बिहार लोक सेवा आयोग परीक्षा नियंत्रक पटना विश्वविद्यालय प्राचार्य राजकीय शिक्षण प्रशिक्षण महाविद्यालय छपरा के नाम शामिल है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के सचिव इस पुनर्गठित समिति के पदेन सचिव के रूप में रहेंगे। मालूम हो कि जारी किए गए अधिसूचना के प्रभाव से यह अगले तीन वर्षों के लिए पुनर्गठन किया गया है। बिहार मेडिकल कॉलेजों के 207 शिक्षकों का पद अपग्रेड। बिहार सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा राज्य के मेडिकल कॉलेज अस्पतालों की मान्यता बहाली को लेकर राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग के निरीक्षण को ध्यान में रखते हुए कई एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर के पदों को अपग्रेड करने की अधिसूचना जारी की गई है। बता दें कि जारी अधिसूचना के अनुसार इक्कीस सहायक प्रोफेसर को एसोसिएट प्रोफेसर और एक सौ छियासी एसोसिएट प्रोफेसर के पद को प्रोफेसर के पद में उत्क्रमित किया गया है। वहीं दूसरी ओर विभाग की ओर से बिहार की राजधानी पटना सहित अन्य जिलों में सिविल सर्जनों की तैनाती की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। मालूम हो कि बिहार की राजधानी पटना में नए सिविल सर्जन तैनात होंगे तो वहीं अन्य जिलों में सिविल सर्जन के पद प्रभार भी दिए जाएंगे। पिता की जयंती से पहले पुत्र का निधन, सीएम नीतीश कुमार ने जताया दुख। एक तरफ जहां आज यानी कि 23 सितंबर को राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर का जयंती है, तो वहीं दूसरी ओर बीते दिन उनके बड़े बेटे केदारनाथ सिंह का दिल्ली एम्स में इलाज के दौरान पचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। बता दें कि वह काफी लंबे समय से बीमार चल रहे थे। वहीं उनके निधन से साहित्य जगत में शोक की लहर है। सभी उनके लिए श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। वहीं इस पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने एक्स पर ट्वीट कर लिखा है कि राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी के बड़े पुत्र एवं साहित्यकार केदारनाथ सिंह जी के निधन दुखद। स्वर्गीय केदारनाथ सिंह जी का अपनी जन्मभूमि सिमरिया से विशेष लगाव था। उनके निधन से साहित्य जगत को अपूर्णीय क्षति हुई है। दिवंगत आत्मा की चीर शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना है। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर के जयंती पर भी एक्स पर ट्वीट कर लिखा गया है कि अपनी रचनाओं के माध्यम से जनमानस में राष्ट्र प्रेम एवं क्रांति का भाव जगाने वाले राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर जी की जयंती पर उन्हें कोटि कोटि नमन।
लालू यादव से मिले सीताराम येचुरी, इन मुद्दों पर हुई बात। बीते दिन माकपा महासचिव सीताराम येचुरी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से Bihar की राजधानी पटना में स्थित राबड़ी आवास पर मुलाकात किए। बता दें कि दोनों की यह मुलाकात करीब एक घंटे तक चली। वहीं इस दौरान इन दोनों नेताओं के बीच इंडिया गठबंधन को मजबूती देने समेत कई मुद्दों पर बातचीत की गई। बता दें कि सीताराम येचुरी के द्वारा लालू प्रसाद से हुई मुलाकात की जानकारी एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने एक पोस्ट शेयर कर लिखा है कि आज दोपहर सीपीआई विधानमंडल दल के नेता अजय कुमार के साथ लालू जी और राबड़ी देवी जी से उनके पटना स्थित आवास पर मुलाकात की। यह सुनिश्चित करने से संबंधित मुद्दों पर चर्चा की गई कि महागठबंधन राज्य की सभी 40 लोकसभा सीटों पर जीत हासिल करे। मालूम हो कि इससे पहले सीताराम येचुरी के द्वारा Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी मुलाकात की गई थी। तीनों फॉर्मेट में भारतीय टीम बनी नंबर वन। बीते दिन मोहाली में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुए तीन मैचों की पहले वनडे सीरीज में भारत ने पांच विकेट से जीत हासिल करते हुए सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है। इसी के साथ अब आईसीसी के द्वारा तीनों फॉर्मेट में रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें भारत तीनों फॉर्मेट में नंबर वन पर है। बता दें कि इसी के साथ भारतीय टीम अफ्रीका के बाद दुनिया की सबसे दूसरी बड़ी टीम बन गई है, जो एक ही समय में आईसीसी की रैंकिंग में तीनों फॉर्मेट में पहले स्थान पर रही हो। बता दें कि इससे पहले भारतीय टीम की ओर से एशिया कप दो हज़ार तेईस में अच्छा प्रदर्शन करते हुए ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ दूसरा स्थान प्राप्त किया गया था। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुए मैच में भारतीय टीम के द्वारा टॉस जीतते हुए पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया गया, जिसके बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम की ओर से भारत के सामने जीत के लिए दो सौ सतहत्तर रनों का लक्ष्य रखा गया था, जिसका पीछा करते हुए भारत ने अड़तालीस दशमलव चार ओवर में पांच विकेट पर दो सौ इक्यासी रन बनाकर मैच अपने नाम कर लिया। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, रामनवी मांझी, नुन्नू गोलू कुमार, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, भान प्रकाश मौर्य, अमित कुमार, मोहम्मद फहीम, राजकुमार, नौशद अंसारी, अर्जुन राम, बाबूलाल मरांडी, अमित कुमार, अंशुप्रिया, धनंजय कुमार, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार कोचिंग संस्थान विद्यार्थियों के लिए फायदेमंद होता है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।